नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम लोग एनालिसिस करेंगे एक लेडी पाम की जिनकी एज है 28 इयर्स और इनके दो ही सवाल है मेनली इनके कैरियर को लेके ये गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जॉब कब तक होनी चाहिए या हो सकती है। और दूसरी सवाल है इनके सेकेंड मैरिज को लेके, मतलब इनका फर्स्ट मैरिज हो चुकी थी और वो डाइवोर्स हो चुका है, अभी इनकी सेकेंड मैरिज के बारे में इनको जानना है। तो सेकेंड मैरिज की नौबत क्यों आई, पहले हम लोग वो देखेंगे। हमारा जो रूल है कि हर एक इवेंट होने के लिए, चाहे फॉर्चुनेट हो या अनफॉर्चुनेट हो, थ्री पॉइंट हम लोग कैलकुलेशन करते हैं। थ्री पॉइंट अगर मिलती है, तीन जगह से हम लोगों को अगर इंडिकेशन मिलती है एक ही चीज़ की, तो होने की जो संभावना है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाती है और ये कह सकते हैं कि होगा। इस तरीके से हम लोग श्योरिटी ले सकते हैं। तो इस पाम में अगर हम लोग देखेंगे तो पहली जो हम लोग देखते हैं कि एक चीज़ तो कॉमन रही थी कि हार्ट लाइन से फॉलन लाइन होती है और वो लाइन माइंड लाइन में मिले या माइंड लाइन को काट के निकले। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे अगर हार्ट लाइन से हम लोग देखें तो हम लोगों को क्लियर कट दिखेगा कि एक लाइन यहाँ से इस तरीके से आई और माइंड लाइन में आके मिल गई, यहाँ से और एक लाइन आई और ये भी माइंड लाइन में आके मिल गई। तो ये जो दो, दो डीप कट लाइन है जो माइंड लाइन में हार्ट लाइन से निकल के माइंड लाइन में आ रही है, ये क्लियर कट बताती है कि रिलेशनशिप में डिस्टर्बेंस, बड़ी डिस्टर्बेंस, छोटी लाइन हो छोटी छोटी डिस्टर्बेंस, बड़ी लाइन माइंड लाइन को टच करे या उससे कट करके आगे निकले तो ये बड़ी डिस्टर्बेंस की इंडिकेशन है। इस लाइन में कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत सारे लोगों की इस तरीके का साइन बनती है, हार्ट इस तरीके से फेथ लाइन जाती है और यहाँ से एक लाइन आके इस तरीके से मिलके एक मिस्टिक क्रॉस जैसे बनाते हैं। उससे कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा, वो वाली लाइन इस तरीके का इंडिकेशन नहीं देती है। ये जो लाइन होती है अलग होती है, जो रिलेशनशिप में डिस्टर्बेंस को क्रिएट करती है। एक पॉइंट तो यहाँ से मिली, दूसरी पॉइंट जुपिटर और सैटर्न के बीच में हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे ज़्यादा उभरा हुआ है। ये और एक इंडिकेशन होती है कि आपकी रिलेशनशिप में तनाव रहेगा। ठीक है, अभी हम लोग मैरिज लाइन को भी देखेंगे तो हम लोगों को दो पॉइंट मिली, एक दो, और हमें और एक पॉइंट चाहिए कंफर्मेशन के लिए। अगर हम लोग इनकी मैरिज लाइन को देखेंगे तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे मल्टीपल मैरिज लाइन है। ठीक है, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, तो चार चार मैरिज लाइन हम लोग को देखने को मिल रही है। एक बहुत ही अर्ली मैरिज लाइन थी जिनके कारण इनको अर्ली एज में शादी हो गई, और मल्टीपल मैरिज लाइन हो तो ऐसे लोगों की मल्टीपल रिलेशनशिप रहती है। अभी हम लोग कभी-कभी उसे शादी तक अंजाम तक पहुंचा पाते हैं, कभी-कभी नहीं पहुंचती है, लेकिन मल्टीपल रिलेशनशिप हो तो मल्टीपल रिलेशनशिप ज़रूर होती है, चाहे वो शादी करके हो, मतलब सोसाइटी को समझ, सोसाइटी से हम लोग परमिशन लेके करें या हम लोग परमिशन लेके ना परमिशन लेके करें, लेकिन मल्टीपल रिलेशनशिप तो होती ही है। तो यहाँ पे भी हमें मल्टीपल रिलेशनशिप देखने को मिल रही है। तो मल्टीपल रिलेशनशिप मतलब मल्टीपल शादी भी हो सकती है, मल्टीपल रिलेशनशिप हो सकती है, शादी के बगैर हो सकती है, शादी के द्वारा हो सकती है, क्योंकि सिर्फ शादी होगी सोसाइटी में आपका कोर्ट मैरिज होगा, आपका सर्टिफाइड शादी होगी, उसकी पहचान पाम में नहीं हो सकती है। ठीक है, हम लोग की रिलेशनशिप होगी उसी कंफर्मेशन देती है। तो तीन पॉइंट हम लोगों को मिली जिनके कारण हम लोगों को पता चल रही है कि हाँ इनके डाइवोर्स होने का चांसेस जो है काफ़ी हाई थी और हो चुकी है। और दूसरी मल्टीपल रिलेशनशिप लाइन है तो इनकी दूसरी मैरिज भी होगी। कब होगी हम लोग फेथ लाइन के एनालिसिस से देखेंगे और बाद में एक बार मैरिज लाइन के एनालिसिस में देखेंगे। लेकिन और एक चीज़ जो काफ़ी इंपॉर्टेंस है, और पाम को अगर हम लोग बहुत गौर से ना देखेंगे तो हम लोगों को पता नहीं चलेगा, इस पिक्चर में क्लियर पता नहीं चलेगा, इस पिक्चर से हम लोगों को पता चलेगा क्या है वो, थोड़ा हम लोग समझ लेते हैं। लाइफ लाइन में हम लोगों को और एक चेंजेस देखने को मिल रही है, क्या है देखिए थोड़ा लाइफ लाइन को यहाँ से देखिए, लाइफ लाइन यहाँ तक आ रही है, करेक्ट। दूसरी जो लाइफ लाइन है यहाँ पे मिक्स होके इस तरीके से दो लाइन से इस तरीके से जॉब की फॉर्मेशन से बन रही है। एक छोटी सी डाइवर्जेंस है, डाइवर्जेंस क्लियर समझ में नहीं आ रही है क्योंकि क्योंकि इस टाइम पीरियड में ही एक राहु लाइन की कट है, तो बहुत क्लियरली समझ में नहीं आ रही है, लेकिन लाइफ लाइन में डाइवर्जेंस है, सॉरी ओवरलैप है। तो जब भी ओवरलैप हो या ब्रेक हो लाइफ लाइन में, तो उस टाइम के बाद इंसान की ज़िंदगी टोटली बदल जाती है। किस तरीके से बदल सकती है? आपकी नौ शादी हो और शादी टूट जाए तो नई तरीके का ज़िंदगी शुरू होती है। आप जॉब करते थे, जॉब चले जाए और अब बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो एक नया तरीके का ज़िंदगी हो सकती है। आप एक जगह पे रहते थे और किसी कारण से आपको बहुत दूर कहीं जाके रहना पड़ रहा है तो आपकी नई ज़िंदगी शुरू हो गई है। नई ज़िंदगी की शुरुआत होती है जब भी लाइफ लाइन में ओवरलैप दिखे आपको, उस टाइम के अंदर जो टाइम पीरियड रहती है उस टाइम पीरियड के अंदर ज़रूर होती है। तो इनको भी काफ़ी अर्ली एज में ये हुई, तो इनकी ज़िंदगी भी एक नई तरीके से शुरू हुई। तो ये जो तीन चार हमें इंडिकेशन मिली, ये कंफर्मेशन कराती है कि डाइवोर्स और रीमैरिज इनकी ज़रूर हो पाएगी। अभी हम लोग थोड़ा पाम को डिटेल से समझ लेते हैं, पाम में क्या क्या खासियत है, इनकी क्या क्वालिटीज़ है, इनकी कोई या कैरेक्टरिस्टिक्स होगी। उसके बाद हम लोग उनके और एक सवाल है करियर को लेकर, उसके ऊपर हम लोग फोकस करेंगे। पाम काफ़ी लंबी है, पाम जो है काफ़ी लंबी है, नैरो टाइप के पाम हम लोग इसे कहते हैं। जब पाम काफ़ी लंबी हो जाए तब हम नैरो टाइप के बन जाते हैं। ऐसे लोगों की कुछ खासियत होती है कि ये लोग सोचते बहुत ज़्यादा है। माइंड लाइन में डिस्टर्बेंस हो या पाम में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लाइन हो तो ये लोग डिप्रेशन में भी जा सकते हैं। तो इस पाम में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे माइंड लाइन में पैरेलल लाइन है जो डिस्टर्बेंस होती है। किसी भी मेन लाइन के साथ पैरेलल लाइन नहीं होनी चाहिए, अगर पैरेलल लाइन हो तो वो डिस्टर्बेंस होती है। एक डिस्टर्बेंस यहाँ पे देखी, दूसरी डिस्टर्बेंस अगर हम लोग देखें जो चाहिए स्ट्रेस लाइन बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है पाम में, बहुत सारी आपको बहुत ज़्यादा दिखेगी अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे। मैं उतना ड्रॉ नहीं कर पाऊँगा, लेकिन बहुत ज़्यादा है। जब भी ये इस तरीके का छोटी मोटी लाइन दिखे, मेन लाइन को कटती हुई या इधर उधर उठ रही है जिसका कोई नाम नहीं है, तो समझ लीजिएगा वो स्ट्रेस लाइन ही है, जिसका कोई चाल चलन का ठीक नहीं है, सीधा जा रहा है, टेढ़ा जा रहा है, कोने किसी कोण से जा रही है, तो सारे जो लाइन हो सकती है छोटी छोटी लाइन होती है, वो स्ट्रेस लाइन होती है। और माइंड लाइन झुकता हुआ चंद्रमा माउंट की तरफ, ये जब भी माउंट माइंड लाइन आपकी चंद्रमा माउंट की तरफ झुकने की कोशिश कर रहा है या झुक रही है, तो ऐसे लोग काफ़ी इमेजिनेटिव भी होते हैं। इमेजिनेशन, इंट्यूशन ऐसे लोगों की काफ़ी हाई बढ़ जाती है। तो जब आपका इमेजिनेशन पावर बढ़ जाए, ठीक है, आपका पाम रेक्टेंगुलर नैरो टाइप के हो, पाम में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लाइन हो और माइंड लाइन में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो, तो ऐसे लोग बहुत जल्दी डिप्रेशन में आ जाते हैं। कुछ भी घटना घटे इनके साथ, अनफॉर्चुनेट घटना घटे, तो ये लोग डिप्रेशन में आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं। चंद्रमा माउंट में भी देखेंगे तो ये माउंट में भी हमें यहाँ पे देखेंगे तो एक इस तरीके का पैरेलल लाइन है और इसके साथ एक क्रॉस साइन भी यहाँ पे हमें क्लियर कट बनता हुआ देखने को मिल रही है। तो ये क्रॉस साइन भी है, ये भी थोड़ी नेगेटिव होती है। यहाँ पे भी देखेंगे तो क्रॉस साइन जैसा बन रहा है, तो जब भी क्रॉस साइन बने तो नेगेटिव बन जाती है, तो नेगेटिव फॉर्मेशन भी बन रही है। तो ये सब कुछ हम लोग देख के बता सकते हैं कि इनकी जो सोच है, इनकी जो मेन प्रॉब्लम है ज़िंदगी में, वो होगी बहुत ज़्यादा सोचने के कारण डिप्रेशन। इसकी रेमेडी क्या है? मेडिटेशन कर सकते हैं, आउटडोर एक्सरसाइज कर सकते हैं, आप राइटिंग कर सकते हैं, जो भी आप सोचते हो लिखिए, डायरी लिखिए ना डेली का डेली, देखिएगा आपका डिप्रेशन बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। जब भी आप अपने पूरे दिन की जो भी आपके साथ घटना घट रही है उसको अगर लिखेंगे तो आपका जो मन है वो हल्का हो जाएगा और उसको लेके आपको बाद में सोचने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आप लिख चुके हैं, तो डिप्रेशन कम होगी। थम को देखेंगे, थम लंबी है, काफ़ी लंबी है, लोगों को इन्फ्लुएंस करने की क्वालिटीज इनमें अच्छी रहती है और लीडरशिप क्वालिटी भी अच्छी रहती है। दोनों फैलेंज को देखेंगे तो दोनों फैलेंज ही बराबर ताकतवर है। लॉजिक पार्ट थोड़ा ज़्यादा लंबा है लेकिन विल पावर ज़्यादा मोटा है, तो दोनों ही काफ़ी पावरफुल है। तो ऐसे लोग प्लानिंग भी अच्छी कर पाएंगे और एग्जीक्यूशन के काम भी अच्छी कर पाएंगे। लेकिन थंब लंबी है तो लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहेगी। जॉब करते हैं ये लोग अगर, तो सीनियर पोजीशन में जॉब करने का चांस ही ज़्यादा हाई रहेगा। मोटा मोटी सीनियर पोजीशन में, बहुत बड़ी नहीं लेकिन मोटा मोटी सीनियर पोजीशन में जॉब करने का चांस जो है ऐसे लोगों की काफ़ी हाई रहती है। थंब के बीच में हमें जॉब फॉर्मेशन देखने को मिल रही है, छोटी सी है लेकिन फिर भी है, तो काफ़ी पैसे जमा कर पाएंगे। एक अधूरा है बड़ा सा और एक छोटा सा है, तो पैसे आप जमा कर पाएंगे। लेकिन एक ऑब्स्टेकल है यहाँ पे, ये आड़ी लाइन, ये लाइन हो तो चाहे आप कितने भी पैसे कमाएं, पैसे जमा नहीं कर पाते, खर्च हो जाता है किसी ना किसी तरीके से, चाहे अच्छे के लिए हो या बुरे काम के लिए हो, किसी भी तरीके से पैसे निकल जाती है। तो यहाँ पे हमें पैसे आने का और पैसे निकलने का दोनों ही इंडिकेशन देखने को मिल रही है प्रेजेंट टाइम में।
ये लाइन चले जाते हैं जब आपकी हालत सुधर जाती है, आपकी नेचर ठीक हो जाती है कि ज़्यादा पैसे ना खर्च करें, तो धीरे धीरे ये लाइन भी ख़त्म हो जाती है और आप पैसे सेविंग्स कर पाते हैं। फिंगर्स काफ़ी लंबी फिंगर्स है, ये जो फिंगर्स है काफ़ी लंबी है, तो ऐसे लोग थोड़ा धीमे धीमे काम करना पसंद करते हैं, बहुत फास्ट निर्णय लेना, एक्शन लेना पसंद नहीं करते हैं, थोड़ा टाइम लेके सोच समझ के ही अपने डिसीजन लेना पसंद करते हैं। जुपिटर की जो फिंगर है बाकी सारे फिंगर के कंपैरिजन में थोड़ी मोटी और ताकतवर है, तो जिनके कारण इनमें लीडरशिप क्वालिटी काफ़ी हाई रहेगी। छोटी फिंगर भी काफ़ी लंबी है, तो कम्युनिकेशन स्किल में भी कोई दिक्कत नहीं है, कम्युनिकेशन भी ऐसे लोगों की हाई रहती है। नई जगह पे जाके कोई भी घुल मिल जाना या एडजस्टमेंट में भी तकलीफ नहीं होती है। मरकरी माउंट की बात करेंगे, काफ़ी बड़ी मरकरी माउंट है और जो मेन खासियत है बाहर की तरफ है। तो बाहर की तरफ जब भी इस तरीके से झुक जाए मरकरी माउंट, ऐसे लोगों की बिजनेस सेंस बहुत अच्छी होती है। ऐसे लोगों की या लेडीज़ की काफ़ी अच्छी बिजनेस सेंस रहती है। अगर ऐसे लोग बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में सक्सेस भी बढ़िया अचीव कर लेते हैं। लेकिन बिजनेस के साथ साथ भी अगर ऐसे काम ढूंढते हैं जहाँ पे एनालिसिस करने की ज़रूरत हो, कैलकुलेशन करने की ज़रूरत हो, आपको क्रिएटिविटी जहाँ पे चाहिए, जैसे कि राइटिंग हो गया हो, तो ऐसे काम में भी आपको अच्छी सक्सेस मिलती है। तो इस तरीके का काम में आपको काफ़ी सक्सेस मिलेगा। खड़ी लाइन है तो यहाँ पे अगर खड़ी लाइन हो तो ऐसे लोगों की जो हीलिंग क्वालिटी है वो अच्छी रहती है, लिक्विड मनी की प्रॉब्लम नहीं रहती है। लेकिन यहाँ पे क्रॉस साइन भी बन रही है, तो मरकरी में क्रॉस साइन बनना ये डिफिकल्टीज को दिखाती है कि आपकी क्रिएशन पावर तो है, क्रिएटिविटी पावर तो है, लेकिन वो ऑब्स्टेकल में है, आप उसे आइदर यूज़ नहीं करते हैं या बेकार में आ, बेकार सोचते हैं जे मतलब ये किसी काम का नहीं, इस तरीके का अगर सोच रखते हैं तो वो नेगेटिव मार्किंग आ जाती है। ठीक है, सन माउंट की ओर बात करेंगे तो सन माउंट में हमें सन की जो लाइन है वहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, क्योंकि सन की लाइन जो है इस पीरियड में तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन हार्ट लाइन में आते ही ये काफ़ी हल्की हो रही है। ठीक है, और यहाँ पे एक चेन की फॉर्म, नेट साइन भी है। नेट साइन क्या होती है, इस तरीके का नेट साइन इसे या ग्रिल साइन कह सकते हैं। मैं पहले ड्रॉ कर लेता हूँ। तो जब भी आपको इस तरीके का साइन दिखे कि एक जगह पे बहुत सारे लाइन हो और बहुत सारे छोटे-छोटे स्क्वायर बन रही हो, तो इसे ग्रिल साइन कहते हैं। ग्रिल साइन मतलब या नेट साइन मतलब यहाँ पे आके जो एनर्जी है वो फंस जाती है। एनर्जी फ्लो होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे आके क्या होगी, एनर्जी घूमती रहेगी, कहीं पे भी निकल नहीं पाएगी, कोई शेप नहीं ले पाएगा। तो जिनके कारण क्या होती है, फेम मिलने में, सनमाउंट में हो रही है तो फेम, फेम और रिस्पेक्ट मिलने में आपको दिक्कत होगी। आपकी जो मेन प्रॉब्लम थी शादी को लेके, वहाँ पे फेम की ही प्रॉब्लम थी, क्योंकि सनमाउंट में ये साइन हमें क्लियर कट बता रही है कि फेम को लेके ही प्रॉब्लम थी, जिनके कारण आपको ये जो डाइवोर्स है वो लेना पड़ा। सैटर्न माउंट को देखेंगे तो सैटर्न माउंट में दबी होनी चाहिए, दबी है।
और साइन की बात करेंगे तो यहाँ पे एक अच्छी साइन है जिनके कारण पुश्तैनी ज़मीन जायदाद से आपको काफ़ी अच्छा हेल्प मिलेगा, वहाँ से आपको सपोर्ट मिलेगा। सैटर्न माउंट में धन रेखा को अगर ढूँढने जाएंगे तो धन रेखा है, धन की कमी नहीं रहेगी। जब भी किसी चीज़ की ज़रूरत रहेगी उसके पास लिए आपके पास हमेशा पैसा रहेगा। यहाँ पे जो भी अगर हम लोग देखें तो एक फ्लैग की फॉर्मेशन जैसी भी बन रही है। ये दिखाती है कि कैरियर की बुलंद तक पहुँचेंगे, मतलब आखिरी तक आपकी कैरियर में ग्रो होता रहेगा। लेटर एज तक जब आप आखिर तक अपने काम करते रहेंगे, चाहे जॉब करें या बिजनेस, लेटर तक आपको सक्सेस मिलता रहेगा। ये फ्लैग फॉर्मेशन इसी की कंफर्मेशन है। और कोई बहुत बड़ी कोई साइन इस तरीके का नहीं है। यहाँ पे आपको बहुत सारी स्क्वायर जैसी दिखेगी, लेकिन ये सारे जो धन रेखा वगैरह है उसके कारण हो रही है, तो उसको हम लोग एक्नॉलेज नहीं करेंगे। जुपिटर माउंट पहले ही बता चुका हूँ, इस साइन के कारण यहाँ पे थोड़ा ओवर होने के कारण डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है, लेकिन कैरियर को लेकर आपको काफ़ी डिससेटिस्फेक्शन है, क्योंकि ये वाली क्रॉस साइन दो क्रॉस, एक ही क्रॉस साइन होती है जुपिटर में। जुपिटर में क्रॉस दो रिजल्ट देती है। एक इस तरीके का बड़ा क्रॉस हो तो नेगेटिव माना जाता है, करियर को लेकर डिससेटिस्फेक्शन रहती है। जो आपकी है कि आप प्रिपरेशन कर रहा है, जॉब नहीं मिल रही है तो डिससेटिस्फाइड है। यहीं पे हो जाए छोटी छोटी सी, ये कैरियर की बुलंद तक पहुंचाती है। जैसा मैंने छोटा छोटा ड्रॉ किया उतना ही छोटा छोटा होता है। बहुत ही बारीक तरीके से देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा फोकस करने के बाद देखने को मिलती है। इस तरीके का अगर क्रॉस साइन छोटी छोटी हो तो कैरियर की बुलंद तक पहुंचाती है और कैरियर को लेकर लोग काफ़ी सेटिस्फाइड रहते हैं, ठीक है। और ये क्रॉस साइन उसकी जो अभी इनके पाम में है टोटली अपोजिट है। यहाँ पे स्क्वायर साइन भी बन रही है, इसे हम लोग टीचर स्क्वायर कहते हैं। टीचर स्क्वायर हो तो ऐसे लोग अच्छे लीडर बन पाते हैं, अच्छे टीचर बन पाते हैं, अच्छे मैनेजर बन पाते हैं, क्योंकि ये जो अपने अंडर काम करते हैं या अपने स्टूडेंट होते हैं या अपने कॉलेग होते हैं, उन लोगों को अच्छी तरह से समझा पाते हैं कामकाज, जिनके कारण ये काफ़ी अच्छे सक्सेसफुल बनते हैं अपने फील्ड में। लीडर बने तो सक्सेसफुल बनते हैं। खड़ी लाइन है, सारे के सारे लाइन की इंपॉर्टेंस है। देखिए इसी को लेके मैंने पहले क्रॉस साइन बनाया था, अभी हम लोग इसी लाइन को इंडिविजुअली भी डिस्कस करेंगे। ये लाइन दोनों ही तरीके का काम करेगा। खड़ी लाइन है तो अल्टीमेटली आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा, अभी डिससेटिस्फेक्शन है तो बाद में ये चला भी जाएगा। सलमान रिंग जैसी लाइन है, सलमान रिंग अगर हो पाम में तो ऐसे लोग निष्ठावान होते हैं काम के प्रति, तो आप भी अपने काम के प्रति काफ़ी निष्ठावान होंगे। मंगल माउंट नॉर्मल है, ठीक है, बहुत ना ही बहुत बड़ी स्ट्रॉन्ग, ना ही बहुत हम लोगों को एकदम वीक देखने को मिल रही है, क्योंकि उभरापन है, जगह छोटी है लेकिन उभरापन है तो स्ट्रॉन्ग दिखा रही है, जगह ज़्यादा नहीं मिल रही है तो उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है, तो मीडियम है। और इसके बाद यहाँ पे बहुत सारे राहु लाइन भी बन रही है।
ये वाली अगर लाइन इस तरीके से बने, यहाँ पे स्टार या क्रॉस साइन बने तो ये नेगेटिव बन जाती है। तो थोड़ी बहुत नेगेटिव की तरफ है, हाईली पॉजिटिव नहीं है और हाईली नेगेटिव भी नहीं है, थोड़ा बहुत नेगेटिव आपका मंगल माउंट देखने को मिल रही है। रेमेडी आप क्या ले सकते हैं, राहु लाइन आके लाइफ लाइन को कट रही है, लाइफ लाइन में डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रही है, तो जिनके कारण आपको क्या करना चाहिए, तीन मुखी रुद्राक्ष गले में धारण जरूर कर सकते हैं, जो आपके लिए बेटरमेंट रहेगा। वेनस माउंट की ओर देखेंगे तो लग्जरी लाइन है, जिनके कारण आपके पास ज़िंदगी में काफ़ी लग्जरी रहेगी। ये सारी लाइन लग्जरी लाइन होती है, लग्जरियस लाइफ लीड करते हैं, अभी भी आप कर रहे हैं। अगर पैसे हो तो लाइफ लग्जरी लीड करेंगे, अगर पैसे नहीं हो तो लेजी लाइफ लीड करते हैं। दोनों ही लग्जरी के हिसाब में ही आती है। तो पैसे के मामले में तो बहुत ज़्यादा अनफॉर्चुनेट आप हैं नहीं, तो आप काफ़ी लग्जरी लाइन लीड कर रहे हैं, लेकिन खड़ी लाइन की अभाव है, स्ट्रॉन्ग क्लियर खड़ी लाइन की अभाव है, तो मेहनत का फल अभी नहीं मिलेगा, लेट होगा। फेथ लाइन से देखेंगे, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में आपको मेहनत का फल नहीं मिल रहा है, उसका ये एक एग्जाम्पल हमें क्लियर देखने को मिल रही है। मून माउंट ठीक ठाक है, लेकिन नेगेटिव मार्किंग हम लोग देख चुके हैं कि क्रॉस साइन वगैरह बन रही है, तो जिनके कारण थोड़ी बहुत मून माउंट नेगेटिव होती है। यहाँ से अगर देखें तो थोड़ी कोन बना रही है, इस तरीके से होता तो मून माउंट स्ट्रॉन्ग बनता, लेकिन इधर से थोड़ा कम जगह मिलने के कारण थोड़ा मून माउंट का जगह कम मिल रही है, जिनके कारण नेगेटिव इमेजिनेशन हाई रहेगी, पॉजिटिव इमेजिनेशन कम रहेगा, क्रिएटिविटी पावर रहेगी लेकिन उसको निखारने में तकलीफ होगी, आएगी नहीं टाइम में। क्रिएटिव नॉलेज तो आपकी है लेकिन उसको निखारने में तकलीफ होगी क्रिएटिविटी पावर में। तो ये जो हमें देखने को मिल रहा है कि अपर माउंट आपकी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वेरस लोअर माउंट्स जो है सारे वो कम पावरफुल है। तो लोअर माउंट अगर कम पावरफुल हो और अपर माउंट ज़्यादा पावरफुल हो तो कभी भी ऐसा काम नहीं करना है जहाँ पे फिजिकल लेबर थोड़ा भी लगे। हमेशा ऐसा काम ज़रूर करिएगा जहाँ पे आपको बैठे बैठे करना पड़े, बिल्कुल लेजी तरीके से अपने दिमाग को दौड़ा के किया जाए, इस तरीके का कामकाज ही करिएगा। ऐसे काम में भूल करके ट्राई भी मत करिएगा जहाँ पे फिजिकल मेहनत की ज़रूरत हो, आप कर नहीं पाओगे और थक जाओगे और काम को छोड़ दोगे। उससे बड़ा बेहतर ये रहेगा कि आप ऐसे काम ढूंढो जहाँ पे दिमाग की ज़्यादा ज़रूरत पड़े और बैठे बैठे किया जाए, बिल्कुल शारीरिक जो थकावट है या शारीरिक जो एनर्जी है उसकी ज़रूरत ना पड़े। अभी हम लोग बात करेंगे मेन लाइंस की। आपकी तीनों की तीनों मेन लाइन में ही खराबी है, तो ज़िंदगी में बहुत बड़ी सक्सेस, बड़े बहुत बड़ा कुछ अचीवमेंट करने में बाधाएं आएगी। जब भी मेन लाइन ख़राब हो जाए तो बहुत बड़ी सक्सेस मिलने में दिक्कत आती है। सक्सेस मिलती है थोड़ी बहुत, अभी कुछ मिला, दो तीन साल फिर वहाँ पे कुछ नहीं मिला, उसके बाद फिर से मिला, फिर ख़राब गया टाइम कुछ, फिर से मिला, इस तरीके से किस्तों में मिलती है, एक तरीके से मिलता रह, नहीं रहता है। ठीक है, कभी अप कभी डाउन, कभी अप कभी डाउन, ऐसे रहते हैं जिन लोगों की मेन लाइन ख़राब रहती है। तो यहाँ पे भी देखिए खराबी क्या है हार्ट लाइन में। पहले तो पैरेलल लाइन नहीं होनी चाहिए, जो है पैरेलल लाइन से ये हार्ट लाइन बन रही है। जॉब की फॉर्मेशन बहुत सारी, यहाँ पे भी जॉब की फॉर्मेशन जैसी फॉर्मेशन, दो तीन लाइन से इस तरीके से बनने वाला लाइन कभी भी पॉजिटिव नहीं होती है, जो आपकी हार्ट लाइन में हमें देखने को मिल रही है।
तो फैमिली में कोई डिजीज़ है तो वो होने का खतरा रहेगा, ठीक है। अगर आपका हार्ट या शुगर रिलेटेड कभी कोई प्रॉब्लम आ जाए तो वो बड़ा होने का खतरा रहेगा, तो उस चीज़ से भी आपको प्रिपेयर रहना चाहिए या फिर उसका प्रिकॉशन लेनी चाहिए। माइंड लाइन की बात करेंगे, लाइफ लाइन को देखेंगे तो माइंड लाइन से जुड़ी हुई है, लेकिन बचपन की एज में तकलीफ़ काफ़ी थी। ये वाली जो साइन बनती है ना, डबल जॉब, माइंड लाइन में भी और लाइफ लाइन में भी, ये दिखाती है कि बचपन की एज में तकलीफ से गुजरा, चाहे वो फाइनेंशियल हो या फैमिली के किसी भी कारण से हो, लेकिन बचपन की एज उतनी बेहतर नहीं गई। उसके बाद माइंड लाइन अलग हुई, इस तरीके से चल रही, लेकिन एक पैरेलल लाइन भी इस तरीके से है। ये डबल माइंड लाइन नहीं है, पैरेलल लाइन है। पैरेलल लाइन नेगेटिव होती है, बहुत ही क्लोज एक मेन लाइन की और एक मेन लाइन जाती है, दो लाइन मिलके ही एक लाइन बनाती है, तो नेगेटिव होती है। वहाँ पे क्या होती है, उस लाइन की जो एनर्जी है या फिर जो पावर है, पॉजिटिव पावर है, वो निखर नहीं पाती है, लोग दबी रह जाती है। तो ये चलेगा सिलसिला आपका करीब करीब, अगर हम लोग देखें तो थर्टी फाइव तक तो ये माइंड लाइन की प्रॉब्लम आपकी चल रही है, तो जिनके कारण बहुत बड़ी सक्सेस मिलना मुश्किल रहेगी। और माइंड लाइन की अगर लंबाई देखेंगे तो माइंड लाइन काफ़ी लंबी है, तो ये एक पॉजिटिवनेस हमें देखने को मिल रही है कि हाँ, आप गवर्नमेंट जॉब की कोशिश ज़रूर कीजिए, ऐसे डिपार्टमेंट में या ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के गवर्नमेंट के करिए जहाँ पे आपको जो काम मिलेगा वो बैठे बैठे करना पड़े। जैसे कि स्टाफ के जॉब हो गया आपका, क्लरिकल जो स्टाफ होते हैं उस तरीके का जो जॉब होते हैं उसका जॉब की ट्राई करिएगा, आपको मिल जाएगा। ऐसी जॉब मत कर, जॉब मत ट्राई करिएगा जहाँ पे फील्ड वर्क की ज़रूरत पड़े, ठीक है। ऐसी रेलवे में मत ज़्यादा ट्राई करिए, जहाँ पे भी आपको क्लरिकल मिले उस तरीके का जॉब की आप कोशिश करिए, आपको मिल जाएगी, ठीक है। उसी तरीके का काम अभी मेरी दिमाग में आ रही है तो मैं उसी को बता रहा हूँ। और भी ऐसा कोई काम आपको जॉब के एडवर्टाइजमेंट में मिले जहाँ पे आपको फिजिकल मेहनत ज़्यादा नहीं करनी पड़े, बस एक ही जगह पे बैठे बैठे करना पड़े, तो उसके लिए भी आप ट्राई कर सकते हैं, वो भी मिलने का चांस वही है, सेम परसेंटेज ही है, काफ़ी हाई परसेंटेज है, क्योंकि आपकी माइंड लाइन लंबी है तो आप परमानेंट काम ही करेंगे। सरकारी नौकरी मतलब हमेशा सरकारी नौकरी ही करेंगे तो ही सक्सेस मिलेगा, ऐसा नहीं है। किसी भी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में भी आप जॉब कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पे भी करेंगे लंबे समय तक ही आप करेंगे, एक ही जगह पे एक ही ऑर्गेनाइजेशन में लंबे समय तक करेंगे। लाइफ लाइन पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ पे एज अगर हम लोग कैलकुलेशन करें रहे तो पता चलेगा कि ये थर्टी फाइव को कटती है, तो ये जो दिखा रही है कि twenty six, twenty, twenty seven, twenty eight के करीब यहाँ पे ये ओवरलैप की कंडीशन थी, तो इस टाइम में आपकी लाइफ की चेंज हुई। तो अगले लग जो रही है क्या पिछले एक डेढ़ साल के अंदर ही आपकी डाइवोर्स हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पे हमें एक लंबा जगह देखने को मिल रही है जो दो साल तो लेगा ही। उसके बाद आपकी जो लाइफ है उसकी चेंजेस हो रही है, तो चेंजेस पॉजिटिव है या नेगेटिव?
अगर क्रॉसओवर इस तरीके से बनता ना तो मैं हंड्रेड परसेंट कहता कि पॉजिटिव हुई, लेकिन क्रॉसओवर बन रही है थोड़ी डिफरेंटली, यहाँ पे आ रही है, बन रही है बाहर की तरफ से, बाहर की तरफ बनने के बाद ये लाइन अंदर की तरफ आ रही है। तो जो ये इस तरीके से बन रही है, इससे आपकी लाइफ में चेंजेस तो आ रही है, लेकिन ना ही बहुत ज़्यादा पॉजिटिव ना ही ज़्यादा नेगेटिव बदलाव आई आपकी ज़िंदगी में। ज़िंदगी वैसे ही रही, बस बदलाव आए, बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं आई, ना इधर पॉजिटिव ना इधर नेगेटिव। लेकिन इसके बाद क्या, जो आपकी एज है ट्वेंटी एट, यहाँ पे अगर देखेंगे तो लाइफ लाइन की सिचुएशन ख़राब है। यहाँ से देखेंगे तो एक बहुत बड़ी जॉब की फॉर्मेशन के साथ इस तरीके से लाइफ लाइन बन रही है, साथ में कंटिन्यू राहु लाइन की बार भी है कंटिन्यू, और ये लंबे समय तक चल रहा है फिफ्टी तक। तो आप हेल्दी रहना आपके लिए मुश्किल रहेगा, हेल्दी रहना आपके लिए मुश्किल रहेगा। शायद ऊपर से आप हेल्दी महसूस करें लेकिन आप अंदर से कमज़ोर होंगे। जब आपकी दूसरी शादी हो जाएगी, बच्चे जब आप, आ, लेने की कोशिश करेंगे तब दिक्कत आ सकती है। मिसकैरेज होने का खतरा रहते हैं ऐसे लोगों में, ऐसे लेडीज़ में, जिन लोगों के लाइफ लाइन में इस तरीके का डिस्टर्बेंस दिखे, ठीक है ना। तो मैं पहले से ही वार्निंग दे रहा हूँ, तो जब भी आपके आ, शादी हो जाए तो एक रेड कोरल ज़रूर पहनिएगा। अभी पहनने की ज़रूरत नहीं है, अभी तीन मुखी रुद्राक्ष से ही काम चल जाएगा। लेकिन जब शादी हो जाए रेड कोरल गोल्ड के साथ आइदर रिंग फिंगर या इंडेक्स फिंगर में ज़रूर पहनिएगा। वेट रखिएगा पंद्रह कैरेट के करीब, डार्क रेड कलर के इटालियन रेड कोरल ज़रूर पहनिएगा। ये आपकी लाइफ लाइन को सपोर्ट देगी। सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर आप फिजिकल एक्सरसाइज या योगा वगैरह करते हैं तो ये आपके लिए लाइफ लाइन में काफ़ी स्ट्रेंथ लाएगी। लाइफ लाइन में बहुत बड़ा कोई डैमेज है ऐसा नहीं लगता है, क्योंकि यहाँ पे एक मंगल रेखा भी है जो लाइफ लाइन को टच करके निकल रही है, बाहर की तरफ गैप बढ़ा रही है। ये आपको हमेशा प्रोटेक्ट करता रहेगा, चाहे कितनी भी डिफिकल्टीज हो, हेल्थ या इमोशन के मामले में आप उभर जाएंगे। आपकी मल्टीपल मंगल रेखा है तो आपके घर में ज़रूर कुत्ते या बिल्ली ज़रूर होंगे, क्योंकि आप लोग पेट लवर होते हैं, पेट्स लवर होते हैं, आप लोगों के घर पेट्स ज़रूर रहते हैं और उसका एक इंडिकेशन हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। लाइफ लाइन की एक लाइन इस तरीके से लंबे होकर मून माउंट की तरफ जा रही है। मून माउंट में अगर देखेंगे तो यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग के साथ कुछ पॉजिटिव मार्किंग भी, भी है। यहाँ पे ट्राइडेंट की फॉर्मेशन, ट्रायंगल की फॉर्मेशन भी बन रही है। सैटर्न की एक लाइन हल्की सी सन की तरफ जा रही है, तो ये भी एक कुछ और एक इंडिकेशन दिखा रही है कि आपके फॉरेन का भी कनेक्शन हमें पाम में देखने को मिल रही है। हो सकती है कि आपका अगला शादी, दूसरी शादी जो आप करने जाएंगे, रीमैरिज जब करेंगे, तब वो आपसे उस शादी के कारण आपके फॉरेन जाने का भी मौका मिल सकती है। अगर ज़िंदगी में मिलती है फॉरेन जाने का मौका तो ज़रूर जाइएगा, वहाँ पे जाके आपका काफ़ी प्रोग्रेस होगा। क्यों प्रोग्रेस होगा? क्योंकि यहाँ पे ये साइन है, ट्रायंगल साइन, ये फॉरेन मनी की इंडिकेशन दिखाती है। या फिर ऐसा भी हो सकती है कि आप इसी जगह पे रह के किसी मल्टीनेशनल कंपनी के साथ काम करें जो कंपनी बाहर की है, बाहर किसी कंट्री के है। तो ये दो चीज़ के कारण आपको ज़रूर सक्सेस ज़िंदगी में मिल पाएगी।
ठीक है, इस तरीके का कंडीशन कनेक्शन आपके साथ ज़रूर होगा। और एक चीज़ मैं बताना भूल गया कि आपके सैटर्न माउंट और सन माउंट में दोनों ही जगह पे ना ट्राइडेंट की फॉर्मेशन है। देखिए, तो जब भी इस तरीके का फॉर्मेशन बने ना तो ऐसे लोग क्योंकि मल्टीपल प्रोफेशन होते हैं, आपकी भी मल्टीपल प्रोफेशन ही रहेगा। आप एक काम नहीं करेंगे, आप दो तीन तरीके का काम से पैसे कमाएंगे। हो सकती है कि एक में ज़्यादा एक में कम हो, लेकिन मल्टीपल प्रोफेशन तो आपका होगा ही होगा। प्रेजेंट टाइम में भी शायद आप मल्टीपल वे से पैसे कमा रहे हैं। ठीक है, मल्टीपल वे से हमेशा पैसे कमाते रहिएगा, वही आपके लिए अच्छा रहेगा। एक से ज़्यादा होगा, एक मेन कैरियर रहेगा, दूसरा छोटी मोटी रहेगी, पार्ट टाइम रहेगी, लेकिन होगी तो ज़रूर मल्टीपल इनकम, मल्टीपल जगह से आपकी इनकम होती ज़रूर रहेगी। चलते हैं आपकी मेन कैरियर की बात करते हैं, फेथ लाइन को। फेथ लाइन जो है आपके पाम में यहाँ से उठ रही है, यहाँ पे के एक स्टार की जैसी फॉर्मेशन बना रही है फेथ लाइन में, और यहाँ से यही से फेथ लाइन सीधी भी हो रही है। तो ये जो एज है आपका, इसी एज है 28 के करीब, तो इसी एज के करीब आपके करियर में जॉब मिलने के चांसेस काफ़ी हाई है। स्टार का फैलाव कितना रहेगा, 28 से लेके 29 तक मैक्सिमम रहेगा, एक दो महीना और इधर उधर हो सकती है, लेकिन एक साल के अंदर मुझे बहुत ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटी देखने को मिल रही है कि आपको एक अच्छी जॉब मिल जाएगी, क्योंकि फेथ लाइन में स्टार की फॉर्मेशन बहुत ही बढ़िया करियर की शुरुआत की इंडिकेशन दिखाती है। ठीक है, और ये स्टार साइन काफ़ी क्लियर भी है, काफ़ी क्लियर हमें स्टार साइन बनने, बनता हुआ देखने को मिल रही है। ठीक है, तो इसके कारण आपको अच्छी खासी सक्सेस मिलने के चांस है कैरियर में अभी इसी एज के करीब। इसके बाद फेथ लाइन जा रही है, फेथ लाइन पे मेजर कोई प्रॉब्लम नहीं है। बीच की एज में करीब करीब अगर हम लोग देखें तो 32 से लेके 36 तक थोड़ी बहुत डिफ़िकल्टीज रहेगी, क्योंकि वहाँ पे लाइन थोड़ी मोटी है, वहाँ पे थोड़ी शेडो जैसी फॉर्मेशन है। अगर ये शेडो हट जाती है, ये वाली जो साइड में लाइन जैसी फॉर्मेशन है ना, धब्बे धब्बे है, ये शेडो है, अगर शेडो हट जाती है तो बहुत ही बढ़िया रहेगी, लेकिन अगर शेडो रह जाती है तो उस टाइम में हो सकती है कि आपका जॉब चेंज हो या फिर बहुत ज़्यादा पैसे खर्च हो जाए, कुछ ना कुछ हो सकती है, क्योंकि कट वगैरह भी है उस एज के करीब। लेकिन उस एज से आने से पहले और एक स्टार की फॉर्मेशन है 31, 30 के करीब, तो वहाँ पे फिर से आपको एक सक्सेस मिलेगा। यहाँ पे भी एक स्टार की फॉर्मेशन बन रही है। ठीक है, तो यहाँ से भी अगर हम लोग देखें तो काफ़ी स्टार की फॉर्मेशन आपकी फेथ लाइन घिर रही है। तो अभी से शुरू हो रही है आपकी अच्छी टाइम करियर की, और आगे बीच बीच में छोटी मोटी डिफ़िकल्टीज़ को अगर आप इग्नोर करें तो आपकी करियर काफ़ी अच्छी रहेगी। गवर्नमेंट की जॉब आपको हमेशा कोशिश करनी चाहिए, आपको मिल भी जाएगी। इस टाइम पीरियड में कोई भी मौका मिले तो ज़्यादा कॉन्फिडेंस होकर इंटरव्यू देने या एग्ज़ाम देने जाइएगा, क्योंकि इस टाइम में आपको गवर्नमेंट जॉब मिलने के चांस काफ़ी हाई है, काफ़ी हाई है।
आगे यहाँ पे देखेंगे तो पैरेलल फेथ लाइन भी है, पैरेलल फेथ लाइन हो तो सपोर्ट देती है, मेजर कोई डिस्टर्बेंस तो है नहीं। यहाँ पे थोड़ी ये एज जो रहेगी आपकी करीब करीब फोर्टी, हाँ फोर्टी फोर्टी वन के करीब थोड़ी लाइन हल्की थी, हल्की है यार की, लेकिन यहाँ पे सपोर्ट लाइन है तो जिनके कारण डिफ़िकल्टीज कुछ होगा नहीं। नहीं तो यहाँ पे थोड़ी कैरियर में अप डाउन रहे था, लेकिन ऐसा कुछ होगा नहीं, स्मूथली आपकी कैरियर चलता रहेगा बहुत ही लंबे एज तक। तो जॉब, गवर्नमेंट जॉब पाने का चांस काफ़ी हाई है। रीमैरिज कब होगी, रीमैरिज कब होगी अगर हम लोग उसकी बात करेंगे तो रीमैरिज कब होती है, एक तो मैरिज लाइन से पता कर सकते हैं। चलते हैं मैरिज लाइन की ओर। तो मुझे जो देखने को मिल रही है ये वाली लाइन कब कितना एज होगा, ये यहाँ पे एक है और यहाँ पे भी और एक है, तो ये तो करीब करीब होगा आपका बहुत ही अर्ली एज 22, 23 के करीब हो जाएगी। और ये वाली ए आके ख़त्म हो रही है करीब करीब 28 के करीब, तो बहुत ही अर्ली एज में आपकी शादी हो गई। लेकिन दूसरी जो लाइन निकल रही है ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, ये दोनों ही लाइन इसी एज की तरफ इशारा करती है। तो अगले एक डेढ़ साल के अंदर आपका मैरिज लाइन से भी शादी होने का इंडिकेशन है। चलते हैं फेथ लाइन से भी हमें वही इंडिकेशन पकड़ में आती है। फेथ लाइन में कैसी इंडिकेशन पकड़ में आती है, जब आपको दिखे कि लाइफ लाइन से निकल रही है कोई लाइन, अंदर से आनी चाहिए, मतलब ऐसा आपका फेथ लाइन चल रही है, इस तरीके से आपका फेथ लाइन चल रही है, अंदर से एक लाइन आके टच कर रही है, बाहर से नहीं, ठीक है, अंदर से आके टच कर रही है, चाहे लाइफ लाइन से आए या फिर वैसे ही आए। तो यहाँ पे अगर देखें तो ऐसा सिचुएशन बन रही है इस पॉइंट में, और इसका एज होगा आपका लगभग अगर हम लोग देखें तो 29 से लेके 30 के बीच में। तो 29 से लेके 30 के बीच में आपकी शादी होने का चांस है। चांस क्या, इसी टाइम में यहाँ पे अगर नहीं होती है मैरिज लाइन के कारण 28 के एज में, इस एज में, तो यहाँ तो ज़रूर होगा। तो अभी से लेकर 30 तक आपकी दूसरी शादी भी क्लियर कट ज़रूर हो जाएगी, क्योंकि दोनों ही चांस हमें काफ़ी हाई चांस फेथ लाइन और मैरिज लाइन से देखने को मिल रही है। फाइनेंस कैसे रहेगा, काफ़ी अच्छी रहेगी आपकी फाइनेंस के मामले में। वैसे भी आपकी प्रेजेंट टाइम में भी फाइनेंस की बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज कुछ है नहीं, अच्छी फाइनेंस रहेगी। ऐसा नहीं कि मार्केट एकदम बहुत बड़े अमीर होंगे, इतनी ज़्यादा नहीं, क्योंकि मेन लाइन सपोर्ट नहीं कर रही है। लेकिन अपर माउंट की जगह जिनकी भी अच्छी होती है, अपर माउंट उभरा हुआ हो, फेथ लाइन वगैरह का कंडीशन अच्छी हो और मेन लाइन भी थोड़ा बहुत सपोर्ट दे रहा हो, तो ऐसे लोगों की फाइनेंस की डिफिकल्टीज नहीं होती है। तो पैसे आपके पास रहेगा, higher economy, higher middle class वाली इकोनॉमी आप हमेशा एंजॉय कर पाएंगे। तो इसी के साथ साथ इस एनालिसिस को यहीं पे रखते हैं, एक नई पाम लेके बहुत जल्द आएंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, शुक्रिया आप लोगों का।